पहारपूर प्रखंड शेत के नौवडी पंचायत वाट चार में आग की चिंगारी से भीशनाग लग गई। आग में साथ परिवार का घर जलकर राख हो गया। पाक सध्यक्षर रगुवन सिंग ने पिरित परिवार को पांच परिवार पे दिया। उसके बाद एक एक बोरी चावल और गेहु भी परिवार को दिया गया। दोरान चिंगारी छूट गया था जिससे तेज हवा के चलते जो है सभी घर में आग लग गया। लोंसम आठ परिवार का घर जलकर राख हो गया। वकरी जल गया है साइकल जल गया है यहां तक कि हम दिखाएंगे केमरा के माध्यम से कि यहां जो है खानी का जो है अनाज जो है सब करके राख हो गया है। अभी हम यहां कुछ पिडित लोग हैं जिनका घर जला है उनसे हम बात करेंगे यहां पता चल रहा है कि साधी भी था। इसी लड़की का साधी भी था। क्या हुआ था। क्या कैसे आग लगा। लूती से लगा। अचे लूती से लगा। अचे लोगी का साधी था। सब जल गया। मिलाजलाकरके 10 जार का नगा। इनके यहां जल चूणा है जानमर है, छोटे छोटे बकरी जो है। और आपका भी कुछ जल आओगा है की साधी हिम प्हता। अभी सरकार के तरफ से कोई आथ है कि नहीं अंचल बलोग से कोई कर्मी आथ है मुझे लाट करके यहांकर बरतमान मुखीयां उनके पस्के सहरी विवेक स grease के दुबारे जाहीं नों को जो भी Panch फी उगा है तुर्दो बोला चाओ प्रशावल दिया गया है और लगत देने का भी जो है उन्होंने लगत दिया है नगत दिया है प्लीद परिवार को और किनका गहर जला अब हमारे पास यहां जोन प्रत्निदी हैं पाइक सद्यक्ष है रगुरण सिंगी माइन से बात करूंगा यहां बहुत सारे लुक बिलित हैं आग लग चुका है क्या इसमें मतलब होना चाहिए सरकारी और दान अब सब परिवार को उपलब कराएगी और मेरे पैक से कोई फंटो हाई नहीं यहां अपने फंट से जो सिविदा होगा उम मैं देने किने क्रेयर पुल मिलाकुर के जहां जो पैक्स के अध्यक्ष हैं रोगोबन सिंगी इनके त्वारा भी जो है यलां किया गया है कि परिवार को इनके अस्तर से जो भी मदद होगा इन पुलित परिवार को दिया गाएगा एक बोन चाओ ला और एक बोर एक बुरह गया हुँऑ रासन पताई कपलला अब दिश्व नखव में धान रिखव भी रखव द थान ज़र गया प्लास्टिक पॉली आगा निकाले नहीं पाया इस वाइब जरुदा कोई निकाले नहीं पाया चाहरपुर से आप नाइन भारत से संतोष तरपाथी की खास रिपोर्ट